नमस्कार, मैं अभी किशनगंज लोकसभा क्षेत्र के अमौर विधानसभा क्षेत्र में हूँ। अमौर पूर्णिया जिला में पड़ता है, लेकिन जो ये लोकसभा क्षेत्र है वो किशनगंज है। और मेरे साथ ये जो ये जो इलाका है सरवेली का इलाका है, जो कसाब थाने में पड़ता है, नहीं
अमौर थाना में
अमौर थाने में पड़ता है। और मेरे साथ अभी हैं जेडीयू के उम्मीदवार सबा ज़फ़र साहब।
सबा जफर।
तो आप तो 2010 में बीजेपी से जीते और बीजेपी में इकलौते दो कैंडिडेट को, मुस्लिम कैंडिडेट को बीजेपी ने टिकट दिया था। एक आप थे और एक कुछ धामन से अब्दुल रहमान थे। और 2010 में जीतने वाले बीजेपी से मुस्लिम कैंडिडेट एकमात्र आप थे, वो हार गए थे। 2015 में आप भी हार गए। तो 2015 में आप क्यों हार गए थे जफर साहब?
2015 में लोगों ने महसूस किया कि सबा जफर साहब, चूँकि ये इलाका जो है बहुत ज़्यादा बदहाल इलाका है, हमसे उम्मीद ज़्यादा रखे थे लोग।
लेकिन मैंने ये सुना, मैंने जितना रिसर्च किया पता ये चला कि 2010 में नीतीश कुमार की पार्टी और बीजेपी दोनों साथ थे, इसलिए आपको जितने में जितने में आसानी हुई। 2015 में जब आप चुनाव लड़े तो बीजेपी अकेले थी और ये जो इलाका है मुसलमानों की आबादी अच्छी खासी है, और क्योंकि आपको मुस्लिम वोट नहीं मिला इसलिए आप हार गए, क्योंकि आपके साथ नीतीश कुमार नहीं थे।
नहीं, नीतीश कुमार नहीं थे, ये भी बात सही है। दूसरी बात यह है कि अमौर विधानसभा जो कि हम सत्ताधारी में थे उस टाइम में, और सत्ता में रहने की वजह से हमसे उम्मीद लोगों ने ज़्यादा रखा, और उम्मीद के मुताबिक जो काम अभी विकास कुछ आप देखा है, जो इस रोड सब बना हुआ है, ये आज पेट्रोल पंप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर हीरो होंडा शोरूम देख रहे हैं, वो सब जितना भी चीज़ आपने देखा, ये सारा चीज़ होने के बाद ये इलाका में बाढ़ से प्रभावित इलाका है। छः नदियाँ हैं यहाँ पर, और छः नदी के तबाही की वजह से लोगों ने ये सोचा कि सबा जफर साहब सरकार में रह कर के इतना काम नहीं किए, नाराज़गी थी लोगों को, इसलिए हमको वोट नहीं दे करके वो पोलराइज कर गए कांग्रेस की तरफ।
लेकिन ये बात तो है ना कि जब जेडीयू बीजेपी के साथ होती है तो जीतने में आसानी होती है, इस बात को तो आप भी मानते होंगे।
हाँ बिल्कुल, एक दोस्त बिखर जाए तो जाहिर सी बात है कि वोट का पोलराइजेशन हो जाता है, दूसरे तरफ चले जाते हैं। अब नीतीश
तो आप तो आप इस बार क्या बीजेपी की सहमति से जेडीयू में आए हैं?
दोनों के सहमति से।
तो एक बात ये बताइए कि जो अमौर विधानसभा क्षेत्र है वहाँ पे मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, मतलब मुस्लिम वोटर ज़्यादा हैं, और यहाँ पे मुसलमान भी कई बिरादरी में बटे हुए हैं। आप कुल्हैया बिरादरी के हैं शायद,
जी जी, मैं कुलैया बिरादरी से हूँ,
और यहाँ पे सुरजापुरी भी हैं, शेरशाही भी हैं, शेरशाहपुर शेरशाहबादी भी हैं।
शेरशाहबादी।
तो सबसे ज़्यादा कौन बिरादरी के हैं?
हम्म। सबसे ज़्यादा सुरजापुरी बिरादरी के हैं, उसके बाद तब फिर कुलैया बिरादरी के लोग हैं।
तो एक यहाँ पे और नए प्लेयर आ गए हैं, ओवैसी साहब, उनकी पार्टी है, और यहाँ से कहा जा रहा है कि जो बिहार प्रदेश अध्यक्ष हैं अख्तरुल ईमान, वो यहाँ से कैंडिडेट हो सकते हैं और वो सुरजापुरी बिरादरी के हैं।
और सुरजापुरी बिरादरी भी अच्छी खासी तादाद में है, तो फिर जो एक मुसलमानों का वोट है, एक यहाँ से कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे जलील मस्तान, तो मुसलमानों का वोट तो आपस में बटेगा ना?
मुसलमानों का वोट बटेगा, मुसलमान तो जितने भी कैंडिडेट सब मुस्लिम हैं, बटना क्या है, जो अच्छे होंगे उनको तो वोट मिलेगा।
आपको सुरजापुरी बिरादरी वाले भी देंगे या फिर
बेशक बेशक हमको देंगे, मैं दावे के साथ कहता हूँ, सुरजापुरी बिरादरी के लोग मुझे चाहते हैं, मैं उनका काम किया, मैं उनका खिदमत किया हूँ और वो मुझे दिल से चाहते हैं।
हम्म।
मैं इतना बात ज़रूर कहता हूँ कि सुरजापुरी बिरादरी के लोगों ने मुझे काफ़ी सम्मान देने का काम किया है, चाहे वो सिरसाबादी हो, चाहे कुलैया बिरादरी हो, या हमें हिंदू बिरादरी में भी काफ़ी हमें सम्मान मिलता है। वो इसलिए मिलता है कि हमारा अखलाक व आदात से लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं।
पटना में मैं कुछ मौलानाओं से मिला तो उन्होंने कहा कि जो ओवैसी साहब की पार्टी की जो ताकत है वो सुरजापुरी बिरादरी है। आप भी इस बात से सहमत हैं?
नहीं नहीं, कोई ताकत नहीं उसका, कोई ताकत नहीं है। अगर ताकत रहता तो फिर वो पार्लियामेंट में क्यों नहीं जीत गए थे?
हम्म।
क्यों नहीं जीत गए? तो उन्हीं का हवा था।
एक और बात ज़फ़र साहब, ये तो बड़ी बात है, शायद आप इसके लिए पता नहीं कितने उचित है, आपको नहीं लगता है कि बिहार में मुसलमानों की जितनी तादाद है उस हिसाब से बीजेपी को टिकट और ज़्यादा देना चाहिए? क्योंकि एक उम्मीदवार और
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। एक उम्मीदवार उनको बैसी में देना चाहिए। मैं तो कहता हूं अगर मुझे यहाँ से किसी मतलब एडजस्टमेंट के चलते हमको यहाँ पर यह हुआ है, लेकिन किसी भी कारण से, लेकिन बाईसी में टिकट देना चाहिए।
बीजेपी को मुसलमानों को ज़्यादा टिकट देना चाहिए सीमांचल में।
दे तो मैं कंफर्म करता हूं, मैं कंफर्म करता हूं कि वो सीट जीतना तय है।
हम्म।
अगर बीजेपी से टिकट मिल गया, वहां जो कैंडिडेट अगर आवेदन दिया है तो वहां पर उसको टिकट मिले, कंफर्म जीत सुनिश्चित है। सबा जफर अमौर से और बीजेपी से बाईसी में मैं जिता दूंगा, मैं जिता दूंगा।
तो आप जब जाते हैं मिलते हैं तो आप पार्टी के शीर्ष,
मैं मैं कह दिया हूँ आवेदन में मेरे भी दरखास्त है, लोगों से कहा भी हूँ, मैं प्रदेश अध्यक्ष से भी बात किया हूँ और सब लोगों से भी कहा हूँ कि निश्चित रूप पर वो सीट निकल जाएगा।
तो आप बीजेपी के उम्मीदवार जब थे 2010 में और लोगों के बीच जाते थे, मुसलमानों के बीच, तो मुसलमान कहते होंगे ना कि यार बीजेपी को वोट देना, वो मतलब बीजेपी को लेकर सवाल तो करते होंगे आपसे।
मुसलमान ही मुझे बीजेपी में टिकट दिलाने का काम किया यहाँ पर,
शाहनवाज हुसैन।
यहाँ के मुसलमानों ने। शाहनवाज हुसैन का शुक्रगुजार हूँ कि वह मुझे यहाँ पर मदद किया।
तो बीजेपी को लेकर मुसलमान क्या असहज रहते हैं थोड़ी? मतलब मैंने कई लोगों से बात की तो सीएए की बात कर रहे थे, एनआरसी सब की बात कर रहे थे।
हम गुमराह करते हैं, विपक्ष गुमराह करता है। सीए के बारे में यहाँ कुछ लोग जानते ही नहीं है कि सीए क्या चीज़ है। किसी का हक देना है, लेना नहीं है।
हम्म।
यहाँ जो जन्मजाति पैदा हुए हैं यहाँ के मुस्लिम, उसको हटाने की बात कहीं पर भी नहीं है। ये तो सिर्फ गुमराह करते विपक्ष, जैसे हमारे कुछ कट्टरपंथ लोग हैं, ये लोग उसको उछालने का काम करते हैं ताकि वो हमारा अपना वोट बना रहे, बने, बरकरार रहे, हमारा वोट खिसके नहीं।
हम्म। हम्म।
और हम तो कहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने बहुत ही अच्छा काम किया है, मुसलमानों के हक में काफ़ी लोगों का काम किया है और नरेंद्र मोदी जी भी बहुत अच्छा काम किया, माननीय प्रधानमंत्री काम किया है।
हम्म।
अब इस बात को
तो, तो मुसलमानों का एक अटैचमेंट लालू यादव से भी तो है,
लालू यादव जी किए हैं काम, लेकिन कागज़ पर घोड़ा बहुत दौड़ा है, ज़मीन पर कुछ नहीं हुआ उनका। अगर वही बात होती, मदरसे के जो तनख्वाह लालू जी के टाइम में सिर्फ पैंतीस सौ और बाईस सौ रुपया मिला करता था, आज बयालीस हज़ार रुपया, पचास हज़ार रुपया, साठ हज़ार रुपया मौलाना लोगों को मदरसे में तनख्वाह मिलता है।
नीतीश कुमार की वजह से।
नीतीश कुमार ने किया और वैसा मुख्यमंत्री हमको नहीं लगता है कि बिहार में फिर दूसरा कोई बनेगा।
अच्छा, आप इलाके के ज़मींदार भी हैं, लोग बता रहे थे कि आपके पास लैंड मतलब अच्छी खासी अच्छी खासी है, तो क्या आपको टिकट दिलवाने में या जीतने में इसकी भी एक भूमिका होती है?
हाँ हाँ, एक बात तो है, मैं बहुत बड़ा ज़मींदार हूँ वोट के मामले में, ज़मीन के मामले में नहीं।
नहीं, ज़मीन भी तो आपके पास है।
मेरे पास ज़मीन नहीं है, मेरे पास अगर कोई ज़मीन है, मेरे आबा अजदाद ने सियासत में ज़मीन बना के दिया है।
अब कई लोगों ने बताया आपके पास 200 बीघा ज़मीन है, यहीं पे बैठे लोगों ने बताया।
सियासत सियासत में मेरे मेरे वालिद ने विरासत में हमको ये क्षेत्र अमौर विधानसभा दिया है। ज़मीन की बात छोड़ दी है, ये तो बाप दादे ने दिया है, वो अल्लाह का दिया हुआ चीज़ है। मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह ने मुझे इस, इतना बड़ा इज्जत दिया है और मैं इस इलाके के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरा पहचान प्रधानमंत्री तक हमारा पहचान बनाने का काम अमौर विधानसभा के लोगों ने किया है।
कई लोग अभी बात करें तो कह रहे थे कि ये सबा ज़फ़र ही हैं जो कि इस इलाके में कमल खिलाने का काम किया, ये बात सही है?
पूरे हिंदुस्तान में खाता तो मैं ही खोला हूँ। जिस तरह से शाहनवाज साहब हमारे बड़े भाई, उन्होंने खाता खोला किशनगंज से, वही चीज़ मैं पूरे हिंदुस्तान में पहला विधायक हूँ जो बीजेपी से जीत करके बीजेपी के खाते में लिखवा दिया हूँ।
तो आप बीजेपी से कहिए ना कि टिकट टिकट और ज़्यादा दीजिए मुसलमानों को।
मैं अभी भी गुजारिश करता हूं आपके माध्यम से कि बाईसी विधानसभा में किसी मुस्लिम को दे दे, मैं समझता हूं कि वो हंड्रेड परसेंट जीत होगा उसका।